एला वेरिवन वेल्कम तो कॉम्स्कॉलर आज हम इस वीडियो लेक्टर में देखेंगे कि स्पेसिस में कोई भी डेटा का अगर आपको नेचर देना है तो आपको अब्जेक्टिव के एकोडिंग आपको डेटा को एनलाइस करना आना चाहिए तो आज हम एक फर्स्ट जो हम देखेंगे बहुत की बीजिक है एक जाहिए घट इस कोल्ड डेटिश्कृप्टिव एनलिस देख्ये टिचों डेटिश्क्राइब करने जाओं नामसे सजचेस्ट है डेस्क्रिप्टिव एट मीनस तू डिस्क्राइब संधिंग सो आप किस तरह आप आप जो तो जैसे कि मैं वही डिटा भी में वही उस कर रहा हूं जो अब तक मैंने लास्ट प्रीविएस वीडियो लेक्चर में यूज कर था तो जैसे माल लिजे एक मैंने तो मैंने चार स्टीटमेंट पुछी दी फिर्स वन इस एडवर्स एफेक्ट ओन एक्सपेट रिटन दी तो क्या वह उनसे डिस अगरी करते हैं डिस अगरी करते हैं नीट्रल है अग्रीड है यह उनको इस पर टिक करना हुआ देन इधर देशिफ्टी तू मौर कंसर्वेटि सब्सक्राइब करता है तो उसका नेगटिल एफेक्ट भी करता है तो क्या वह उससे अगरी करते हैं डिस अगरी करते हैं यह उसके गोडिंग स्टेट्मेंट है है आपका that means one to five one था आपका that is related to one in respect of strongly disagree two for disagree three for neutral four for agree and five for strongly agree तो उससे के कोडिंग था तो हमारा चो डेटा था देखे यहां पर आपका यह डेटा है और यह आपकी वेरिवल्स है तो यहां पर देखे अगर एफएक्ट में चार कुकॉशना पूचित अपर और गौड़ा तो अगर मानने जीए यह थरी यहां थरी से ऊपर है मांने जीए फोर है ठोक्रे मांगे चले करों.. कि बहुत रिस्पॉंडेंट यह का मानना है कि हां कोविनेंट की वज़े से उनकी मुझरिफंड सेविंग्स पे एफेक्ट हुआ है तो बट हमें तो चार की वज़े हमें एक चाहिए हुथ है तो हमें देखिए लास्ट विडियेचर में देखा था हमने कैसे जो है ट्रांसव कंपूड वेरिवल वोजसे अपले देखिए तन यह को एक इस एफ ए ए ए एक को विडिव सिर्ग देखिए हैं नास्टीर कि लास्ट अश्ट विग्ढ यह दा जस्ट कोपी ज़िए पेस्ट यह को चुटिनिव दैन गोफोर में मिन में आपको देखरे स्टेप्मन कों सा अपने कालतर that is related to effect of covenanting second one put comma third one and the fourth one that's it now simply press ok अब देखिए आपका एक और यहां पर आपको प्रेट हो गया होगा देखिए इफट पर बेंट चीकिन यह होगा आप यह आप इसको डिटर व्यूमें देख सकते हूं तो यह उनका एक आप अब हमें देखना है की ऑगो रोड जो है इसका डेस्क्रिप्ट चैटिस कैसे नाश्याज करेंगे सो गोटो अनले इस डेस्क्रिप्टिव श्रीक्स शेकन उस्ट्रीप्टिव यह को जाना चाहरे हैं तो अवर्ड इफेक्ट ओवर इफेक्ट देहना च जा रहे हैं सब कुछ हम जाना जा रहे हैं वेरेंस भी रेंज भी सेने दरन भी कर्टोसिस भी स्कुनिस भी everything right and then simply press okay just a minute sorry not explore एक्स्टोर होगा एक्स्टोर एक्स्टोर सो डिपनेंट वेरिबल इस लिटी टू इफेक्ट अविन एंडिन फ्क्तर एक्स्टोर में इसको मेजर किसे का बीवर परस्टीं जो इफैक्ट किसके आसपर करने चाहरे हूं suppose by gender दर खना रहा है so I'd go to statistics that means what kind of statistics you want to measure so descriptive overall descriptive ओगया at 95 percent अपधा आपका jyakka interval हो गया लें प्लोट्स प्लोट्स स्टैममलीव अभी हम नहीं करते हैं इस्टोग्राम ले रहें एंड नॉर्मलिटी एंड अल्डिस विल टेक इन नेक्स लेक्टर तो अभी हम एक छोटा साफ आपको अलनाइस करके दिखा है एक्स एक्सप्लोर ऑश्टन में देखे क्या होता है यह अगर आपके कोई कोई भी डिटा में वेल्यूस मिसिंग नहीं है तो अमारे कोई मिसिंग नहीं है सब्सक्राइब कर देखें जेंडर वाइस कि हमने एफेक्टव कोई मेल 49 इमेल 44 इसके बाद आपका है यह ओवरल केसे दिखा रहे है आपका अच्छा आप बोरों कि मिसिंग क्यों है देखिए में संसे वह नहीं है में सिंग वह हैं आपको याद हो कि जो मेरा डेटा था इसमें पुछ वह भी डेटा है जैसे देखिए मैंने आपको पुछा था देट डू यू वांट टू इंवेस्ट इंवेस्ट और नॉट तो यह यहां पर देखिए डेटा कुछ है मारा कुछ है कुछ नहीं है में चाउब कर सकते हैं कि आपको लम नतर स्फोजं कि सर्फ us if ओन्काइट करते हैं जो की इनवेस्ट करते हैं अगर सिर्फ Aldecan गोटो अनलाइज दिस्क्रिप्टिशिक्स एक्स्प्लोर अवर्थिंग वोड़ी सेंग अधिस अब देखिए अब अभी जिरो हो गया ने को डिटा महारा मिसिंग नहीं है तो अब देखिए इसको डिस्क्रिप्टिव स्टैडिस को अब रीड का से लो सकते हैं तो जेंटर वाइस से देखिए मेर पहले मेल पढ़ रहें तो मेल का देखिए मीन एफेक्ट अवरल इफेक्ट किता है तो पॉइंट एट जीरो जिक्सवां देखिए वन क्या था आपका देजर्टिज इस्ट्रोंगली डिसग्रीड देन तू अपका दिसग्री थी क्या था तो स्ट्रोंगी डिसग्री और निट्रल यह भीकुल देनों के बीच में है तो यह मीन आए दैन 95 95% कॉंफेटेंस लेवल इंटरवल एटमिस लोवर बांड अपर बांड की वैली दिए अपको दिस पने दिस में दिस मैं देखिए वैसे होता क्या है वैसे 95% कॉंफेटेंस लवल होता कि तश्चिए से अवररल आपको मीन की वैली दिखाते है जैसे ही जब भी एक्जाम में होता क्या बैसे करी मिलने की जब भी एक्जाम में कोई बीकुर्शन करता है तो बेसे करता है on the basis of average students तो फोतक क्या बेसे कि माने जी को डेटा है इशको बहुत है नॉर्मल दिस्टीशिटार श्रीशन करता हा जाब कराएं अबें इस इच्वेस ZOO मौर्ड इच्ट इक्वास्तु मेडिन बैं ट्री उप एक्वल यह एक्वल दैन वीडियवीऌ से जैंट अर्निशन नॉर्मल हुआ तो को रहेगा यह नॉम डिस्टिभीशन ही एक तो यहां पर करांगे जब डेटा अगर नॉर्म डिस्टिभीशन डेटने लिए बिल्ट का यहां पर करांगे जिस पर स्कृति गर। अगर किसी भी डेटा अगर यहां पर लाइफ कर रहा है तो इसको हम इग्नोर कर लेंगे अगर वह पर लेंगे अब तक हमने दिखा कि मालेजी एक स्कूल है वह डीटा किलेट कर रहा है कि वे 12 का एकाउंट में जो आवरेज स्वेड़ने के मार्स है सब्सक्राइब अके सबस्थ 95 ठीक है लेकिन एक सूटेंट है जिसके मालेजी 100 अमक्स अगर वह गांट इस एस तो अगर वह 95 के अंडर आ रहा है तो अगर वह 95 परसंट के अंडर आ रहा है तो यह 95% confidence इंटर लेवल आपको यह शो करता है एक तरह से भी कसतों जैसे हमाल लीजिए वहीं से एक जाम पहले थे हैं कि अब तक मार्क सब्सक्राइब अगर किसी टीचर से भूलने कि अब आप बतों next year में आपका जो है कि बच्चों के मार्क्स कितना आजेंगे तो बलेगा कि on and every सबके 95 मार्क्स आजेंगे तो देट मेंस वह 95 परसेंट कौन इंटीफ परसेंट सुर्टी है कि इतने मार्क्स आजेंगे बाकी on and every सब्सक्राइब हो सकता है यहां बार जादा डिफरेंस होता है so that is there is something wrong going on okay then 5% 3md भी वही है 5% 95% का difference 100-5 that is 5% then median आपको चैसे पता हुआ कि median कि होता है then variance that means the tells about the इसमें आपके डिफरेंस कितने कितने हैं इसमें आपके डिफरेंस आपका जो मेंडी है एक आपके टर्म इस पॉल इसको इसको इस गोले से इन दो ने बहुत कॉंपिसन होती है इसमें इसमें कितले से अफॉल बाता है एक जो इसमें आपके जो कित्क शुटन होती इक कर दीफरेंस में अजडर दिच Campaign present हो तो लिए विर्श जीतना बड़ा हो गया तो यह कम होना था थिए यह चाहिए निदिन काम टैटमेंस आपका जो डेटा है वही उतना आपका fully truthful आका interpret करना जा रहा है same way आपका वैस होता है standard error standard error क्या होता है that means the difference between the population mean and the sample mean population mean and the sample mean I repeat standard error is the difference between population mean and the sample distribution mean whereas the standard deviation क्या होता है the difference between the mean and the actual rate ठीक है तो यह होता है standard error more or less वह ही है standard error में क्या होता है वह भी आपका variation बताता है यह भी आपका variation बताता है बट आपको वी value आप ले सकती हो ऐसे कुछ नहीं है कि आपको सिर्फ दोने ही करना है तो यह बस मैंने समय करता है यह भी वालने चाहब को समझ नहा रहा हो आपको यहां पर देखेंगे क्लिक भी कर सकते हैं कि अब आपका है देखेंगे मिनिममम देखेंगे रेस्मांट संब पुछा था कि आपको जोए टिक करना है फ्रॉम वन तो फाइव तो में लेगे आपर मिनिममम कितना माक्या है वन मैक्सिम कितना है 4.25 रेंज होगे आपको इसका वाड़िए 3.25 इंटर कॉटल रेंज का उसका उसका क्यू 3 मानस क्यू 1 तो वह दिवा तैट इस 1.25 स्क्यूनेस देखेंगे स्क्यूनेस के मैंने अलग से वीडियो लेचे बना विए तो मैं इसका लिंक आपको डिस्क्र बिस्क्राइब को कॉन साथ है यह अगर वैल्योगि वह तो क्या थे लिवादी तो हां पॉस्टी इसको पोर्जिव इस नौर्मल तो है नहीं लेकिन जीरो से आपस होना चाहिए जिए जीरो के गलोस है इसके जम्रिक डूड़िवी प्च्वेस वीडिए नहीं तो इसका मै तो देखिए अभी देख हमने जो डेस्क्रिप्टिव पड़ा वह सिर्फ मेल करें पड़ा मेल का देखिए मीन के तना इता इस टूपंट एट ना इन तो देखिए यहां पर जाधा है ठीक है तो इसका अब तक हम क्या समयारा कि फिमें यहां पर तो यह का पर सब्सक्षिंघ यह है कि कोई एंडिन से उनको जाधा इफेक्ट हुए मिचोबंड मेंच करने से इनका मिनियम देखिए वन है मैक्सम फाइव है रेंज फोर है तो देखिए यहां पर आप देखिए ग्राफ भी देखते हो इसका आप यहां पर यहां पर यहां पर आप कि देखिए नॉर्मल डिस्ट्रिबिशन है यह फी मिल का है यहां पर बॉक्स प्लोट है सारी वेलिए अपकी इस इनी मीन की बीच में लाइख रही है इनी की मीन की बीच लाइख रही है अदेशा का देखिए मीन का देखिए फीम लाइख रही है